हेलो दोस्तों, welcome to my channel pointourclasses. जैसे कि आप सभी को पता है कि हम आपके लिए कुछ ना कुछ मैटर लेके आते रहते हैं। तो आज आपके लिए नाइन्थ क्लास का चैप्टर नंबर सिक्स लेके आए हैं। पाँच चैप्टर अपलोड कर दिए गए हैं, अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो जाकर ज़रूर देखें। ये आज का जो हमारा चैप्टर है इसका नाम है Rajasthan ka Ekikaran। तो Rajasthan ka Ekikaran कितने चरणों में हुआ है, किन किन रियासतों को इसके बीच में शामिल किया गया था, कितने ठिकाने थे, क्या इसकी पूरी बातें हैं, वो सारी की सारी आज हम देखने वाले हैं। तो उन्नीस सौ छियालीस से यह स्पष्ट प्रतीत होने लग गया था कि भारत की स्वतंत्रता अब दूर नहीं है, क्योंकि उससे पहले जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी उसके बाद में कुछ जनजातीय आंदोलन हुए थे जिससे कि पता लग रहा था कि Rajasthan ka Ekikaran होना तय है। तो जो राजस्थान था उसके बीच में उन्नीस रियासतें थी, तीन ठिकाने थे और एक केंद्र शासित प्रदेश अजमेर मेरवाड़ा था। उसके बाद में है सर्वप्रथम मेवाड़ के महाराणा भूपाल सिंह ने तारीख पच्चीस और छब्बीस जून उन्नीस सौ छियालीस को राजस्थान यूनियन बनाने के उद्देश्य से राजस्थान, गुजरात और मालवा के राजाओं का एक सम्मेलन उदयपुर में बुलाया। इस सम्मेलन के अंदर बाईस राजा महाराजा उपस्थित थे। इसमें महाराणा ने एक राजस्थान संघ के निर्माण की योजना प्रस्तुत की। राजाओं ने महाराणा की योजना के योजना पर विचार करने का वादा किया। उसके बाद में जो हमारे संविधान वेत्ता एम के एम मुंशी हैं, जो जिन्होंने हमारे संवैधानिक सलाहकार भी रहे हैं, उनको नियुक्त किया गया। उनकी सलाह पर महाराणा ने उक्त राजाओं का एक और सम्मेलन तेईस मई उन्नीस सौ सैंतालीस को उदयपुर में बुलाया और उसमें राजाओं को चेतावनी दी कि हम लोगों ने मिलकर अपनी रियासतों को यूनियन नहीं बनाया तो सभी रियासतों सभी रियासतें जो प्रांतों के समकक्ष नहीं है निश्चित रूप से समाप्त हो जाएगी। इसके बीच में यह कहा गया था कि अगर अपनों ने यूनियन नहीं बनाई तो क्या होगा कि अपनी रियासतें धीरे धीरे समाप्त होनी शुरू हो जाएगी। उसके बाद में मुंशी ने भी इस सम्मेलन में महाराणा की योजना का जोरदार समर्थन किया, पर इसका अंतिम रूप से लाभकारी परिणाम सामने नहीं आया। जयपुर के महाराजा मानसिंह की स्वीकृति से वहाँ के दीवान सर वी टी कृष्णामाचारी ने भी प्रदेश के शासकों और प्रतिनिधियों का एक सम्मेलन बुलाया और रियासतों का एक ऐसा संघ बनाया जाए जिसमें हाईकोर्ट, उच्च शिक्षा, पुलिस और विषय संघ को सौंप दिया जाए और शेष विषय इकाइयों के पास रहे। तो इसके बीच में क्या किया गया था कि कुछ हाईकोर्ट से, उच्च शिक्षा से और पुलिस वाले जो विषय संघ थे क्षेत्र, वहाँ से लोगों को उस संघ के अंदर जोड़ा जाए ताकि वो उसको सपोर्ट कर सके और उन्हें उसके बारे में नॉलेज भी होती है। और अगर कोई समस्या होती है तो उसका दूसरा लिया है कि प्रदेश की जो रियासतें अपना पृथक अस्तित्व रखने की क्षमता नहीं रखती वे पड़ोस की बड़ी रियासतों में मिल जाए। परंतु सम्मेलन बिना किसी निर्णय पर पहुँचे ही समाप्त हो गया। उसके बाद में होता है मत्स्य संघ का निर्माण। तो इसके बीच में भीषण सांप्रदायिक दंगे भड़क उठे थे। अलवर, अलवर वाला जो क्षेत्र था और भरतपुर की रियासतें भी इन दंगों से नहीं बच सकी, तो वहाँ पे भी दंगे होना शुरू हो गए। उसके अलावा सात फरवरी को महाराजा अलवर और डॉक्टर खर्रे को दिल्ली में नजरबंद किया गया और अलवर का प्रशासन अपने हाथ में ले लिया गया। भरतपुर में सांप्रदायिक दंगों से इतनी उत्पन्न स्थिति भयानक हो गई कि वहाँ पे निर्णय में यह पहुँचा कि भारत का जो प्रशासन है या वहाँ का जो प्रशासन है, अलवर वाला और भरतपुर वाला, वहाँ का प्रशासन कानून और व्यवस्था बनाए रखने में निकम्मा साबित हुआ। इससे पहले कि भारत सरकार इस संबंध में कोई कदम उठाती, स्वयं वहाँ के महाराजा ने भरतपुर का प्रशासन भारत सरकार के हाथों में सौंप दिया। तो ये आप क्षेत्र दे सकते हैं। यह मत्स्य संघ का जो कि पहला चरण था, जिसके बीच में 18 मार्च 1948 को मत्स्य संघ का निर्माण किया गया था। तो अलवर और भरतपुर से मिली हुई धौलपुर और करौली की छोटी छोटी रियासतें थीं। ये चारों रियासतें भारत सरकार द्वारा निर्धारित मापदंड के अनुसार पृथक अस्तित्व बनाए रखने योग्य नहीं थी। तो इनको मिलाकर मत्स्य संघ का निर्माण किया गया, जिसके जो मंत्री थे वो थे एन बी गाडगिल। सतारह मार्च 1948 को किया। संघ के राजप्रमुख कौन थे? महाराजा धौलपुर और उपराजप्रमुख महाराजा करौली बनाए गए। अलवर प्रजामंडल के प्रमुख नेता शोभाराम कुमावत मत्स्य संघ के प्रधानमंत्री बने। तो इसके बीच में आपको क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें याद रखनी है। एक तो मत्स्य संघ के प्रधानमंत्री कौन थे, वहाँ का जो राजप्रमुख था किस किस जिले को बनाया गया और यह कब बना, सतारह मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस को बना, और इसके जो भारत सरकार के मंत्री थे वो कौन थे, ठीक है। उसके बाद में होता है राजस्थान संघ का निर्माण कब होता है, तीन मई तीन मार्च 1948 को इसका निर्माण होता है। इसके बीच में कोटा, बूंदी, झालावाड़, टोंक, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, किशनगढ़ और शाहपुरा रियासतों को मिलाकर राजस्थान संघ का निर्माण किया जाता है। उसके बाद में यद्यपि मेवाड़ प्रजामंडल ने महाराणा के इस निर्णय का विरोध किया, परंतु अंतिम परिणाम इस संघ को मेवाड़ के न शामिल होने के रूप में ही आया। मतलब कि मेवाड़ का जो क्षेत्र था वो इसके बीच में शामिल नहीं हुआ राजस्थान संघ के अंदर। उसके बाद में देखते हैं, उसके बाद में है ये हो गया राजस्थान संघ का निर्माण। उसके बाद में मेवाड़ का राजस्थान संघ में विलय कब होता है, तो पाँच अप्रैल को मेवाड़ में हुए गोलीकांड ने महाराणा को बचाव की स्थिति में ला दिया। प्रजामंडल ने राज्य में अविलंब पूर्ण उत्तरदायी सरकार की स्थापना और गोलीकांड की जांच के लिए न्यायिक आयोग की नियुक्ति की मांग की। उसके बाद में क्या हुआ, उन्होंने सर राममूर्ति, डॉक्टर मोहन सिंह मेहता और अन्य सलाहकारों को मेवाड़ के विलय की शर्तें अविलंब तय करने के लिए दिल्ली भेजा। तो ये भी चाहते थे कि हमें भी जो राजस्थान है उसके बीच में शामिल कर लिया जाए, राजस्थान संघ के अंदर शामिल कर लिया जाए। तो उन्होंने रियासत के शासक को 10 लाख रुपए वार्षिक से अधिक प्रिवी पर्स नहीं दिया। महाराणा की ओर से 20 लाख रुपए वार्षिक प्रिवी पर्स की मांग की गई थी।
उसने महाराणा को दस लाख रुपए वार्षिक प्रिवी पर्स और पाँच लाख वार्षिक राज प्रमुख के पद का भत्ता मतलब कि उनको कुछ पैसे दिए जाते थे, पर उन्होंने ज़्यादा मांग की तो उन्होंने फिर उनको इतनी ज़्यादा सैलरी नहीं दी, हम ये कह सकते हैं। उसके बाद में क्या हुआ, उसने महाराणा को संयुक्त राजस्थान का आजन्म राज प्रमुख बनाना भी स्वीकार कर लिया। उस समय तक इतनी रियासतें विलय होने वाली किसी अन्य रियासत के शासक को नहीं दी गई थी। मतलब कि जितनी इनको हमने कह सकते हैं कि योग्यता दी थी या इतने हमने इनको पैसे दिए थे, वो किसी और भी रियासत को नहीं दिए थे। उसके बाद में कोटा में राजस्थान संघ का राज्य का 25 मार्च को उद्घाटन होने वाला था, पर मेवाड़ के विलय के निश्चय की सूचना रियासती विभाग को 23 मार्च को मिल गई थी। वीपी मेनन ने महाराव कोटा को सलाह दी, मेवाड़ के विलय के संबंध में निर्णय होने तक नए राज्य का उद्घाटन समारोह रोक दिया जाए। उसके बाद में महाराव कोटा का तर्क मान लिया। 25 मार्च को भारत सरकार के मंत्री एन वी गाडगिल ने कोटा में नए राज्य के उद्घाटन की रस्म अदा की। मेवाड़ महाराणा द्वारा विलय पत्र पर हस्ताक्षर करने के तुरंत बाद रियासती विभाग ने राज्य के प्रधानमंत्री पद के लिए मेवाड़ के तपस्वी नेता माणिक्यलाल वर्मा को मनोनीत किया। महाराणा ने वर्मा को मंत्रिमंडल में जागीरदारों को प्रतिनिधि देने का आग्रह किया। वर्मा ने राजप्रमुख को सुझाव मानने से इनकार कर दिया। अठारह अप्रैल 1948 को पंडित नेहरू ने संयुक्त राजस्थान, संयुक्त राज्य राजस्थान का उद्घाटन करने हेतु उदयपुर पहुँच गए। वहाँ पर संयुक्त राजस्थान राज्य राजस्थान का भी उद्घाटन कर दिया गया। उसके बाद में पंडित नेहरू की सलाह पर राजप्रमुख के साथ ही वर्मा जी ने प्रधानमंत्री पद की शपथ ली। उसके बाद में आता है वृहद राजस्थान का निर्माण, जो कि 20 जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को एक प्रस्ताव द्वारा राजस्थान की सभी रियासतों को मिलाकर वृहद राजस्थान राज्य के निर्माण की मांग हो चुकी थी, जिसके बीच में जोधपुर, जयपुर, बीकानेर जैसी रियासतें थी। उसके बाद में ये पृथक पृथक अस्तित्व रख सकती थी। उसके बाद में किंतु जोधपुर, बीकानेर और जैसलमेर राज्यों की सीमाएँ पाकिस्तान से मिली हुई थी, जहाँ से सदैव आक्रमण का भय बना रहता था। तो ये ये रियासतें जो थी, ये थार के विशाल रेगिस्तान का अंग थी, जिसको भी, जो अभी उनकी रियासतों के साथ शामिल नहीं थी, इनको भी वृहद राजस्थान में शामिल करना चाहता था। तो दिसंबर 1948 के प्रथम सप्ताह में सरदार पटेल की सहमति से वीपी मेनन ने जोधपुर, बीकानेर और जयपुर के राजाओं से वृहद राजस्थान के निर्माण के विचार विनिमय शुरू कर दिया। मतलब कि उसके बारे में विचार विनिमय करने लगे कि हम इनके, इनको हमारे राजस्थान के अंदर किस तरह से मिलाए, वो बातें करने लगे। चौदह जनवरी उन्नीस सौ उनचास को सरदार पटेल ने उदयपुर में एक विशाल सार्वजनिक सभा की घोषणा की, जिसके बीच में सभी महाराजा, राजा महाराजा आए जो जयपुर, जोधपुर, बीकानेर के थे। तीन फरवरी उन्नीस सौ उनचास को दिल्ली में वीपी मेनन ने एक बैठक का आयोजन किया। इस बैठक में निर्णय लिया गया कि महाराजा सवाई मानसिंह को जीवन पर्यंत राज प्रमुख बनाया जाएगा। इस बैठक में राजधानी का मसला सरदार वल्लभ भाई पटेल पर छोड़ दिया गया। सरदार पटेल ने राजधानी के चुनाव के लिए विशेषज्ञों की एक समिति, जिसका नाम था पी सत्यनारायण समिति का नियुक्त किया गया और इस इस समिति ने जयपुर को राजस्थान की राजधानी बनाने की सिफारिश की, क्योंकि सबसे बड़ा नगर का महत्व रखते हुए इसीलिए, और वहाँ पे सारे के सारे कार्यालय स्थापित थे। बड़ा नगर होने के कारण वहाँ पे सारी की सारी सुविधाएँ भी उपलब्ध थी। तो वहाँ पे ही हाई कोर्ट जोधपुर में था, शिक्षा विभाग बीकानेर में था, खनिज और कस्टम एक्साइज विभाग उदयपुर में, सहकारी विभाग कोटा व कृषि विभाग भरतपुर में रखने का निर्णय किया गया। तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को सरदार पटेल द्वारा राजस्थान का विधिवत उद्घाटन किया गया और 30 मार्च को राजस्थान दिवस के रूप में मनाए जाने का निर्णय किया गया और हीरालाल शास्त्री को बृहद राजस्थान का प्रधानमंत्री बनाया गया। उसके बाद में मत्स्य संघ का विलय कर दिया गया। अलवर, भरतपुर, धौलपुर और करौली की रियासतों के एकीकरण द्वारा 18 मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस को मत्स्य संघ बनाया गया था, जबकि जयपुर, जोधपुर और बीकानेर की रियासतें राजस्थान में मिल गई थी। अब ये आपके सामने चरण है, नाम है, रियासतें जो शामिल हुई थी और उसकी तरीका, ये आपको हंड्रेड परसेंट याद होनी चाहिए क्योंकि पेपर के अंदर ये पूछी जाती है। उसके बाद में देख सकते हैं कि इन रियासतों का कब कब विलय हुआ उसके बारे में बताया गया। उसके बाद में मैं शॉर्टकट में आपको बता देता हूँ। उसके बाद में मत्स्य संघ का निर्माण हुआ पंद्रह मई उन्नीस सौ उनचास को राजस्थान में उनको मिला दिया गया था पहले वालियों को। उसके बाद में सिरोही का जो क्षेत्र था उसको भी इसके बीच में मिला दिया गया। जो आबू और देलवाड़ा वाला क्षेत्र था उसको अभी मिलाया नहीं गया था, आबू और देलवाड़ा वाले क्षेत्र को बाद में मिलाया गया। तो इसके बीच में लिखा हुआ है अठारह अप्रैल को संयुक्त राजस्थान के उद्घाटन के अवसर पर उदयपुर में राजस्थान के कार्यकर्ताओं का एक शिष्टमंडल पंडित जवाहरलाल नेहरू से मिला और सिरोही के संबंध में प्रदेश की जनता की भावनाओं से अवगत कराया। उसके बाद में इसके बीच में क्षेत्र लिखा हुआ है जन्म स्थान हाथल व कुछ अन्य स्थानों को छोड़कर शेष सिरोही गुजरात में मिला दिया गया और एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को हुआ, जबकि राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिश के आधार पर सिरोही का माउंट आबू वाला इलाका पुनः गुजरात से निकालकर राजस्थान में मिलाया गया। उसके बाद में अजमेर का विलय किया गया। सन उन्नीस सौ बावन के आम चुनावों के बाद वहाँ हरि बाबू उपाध्याय के नेतृत्व में कांग्रेस मंत्रिमंडल का मंत्रिमंडल का निर्माण किया गया, वहाँ पे बन चुका था। और एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को माउंट आबू क्षेत्र साथ ही अजमेर मेरवाड़ा का क्षेत्र भी इसके बीच में मिला दिया गया और इस प्रकार राजस्थान निर्माण की प्रक्रिया उन्नीस सौ अड़तालीस में शुरू हुई थी और एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को संपूर्ण होगी। इसके बाद में जो क्वेश्चन है, अगर आपको कोई भी दिक्कत आए तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो अगर आपने पुरानी वीडियो नहीं देखी है तो उसको जाकर जरूर देखें और अगर आप टेलीग्राम चैनल पर नहीं जुड़े हैं तो अभी जाके जुड़ें। Thank you.